हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी Nonstop में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 18 मार्च के सभी इंपॉर्टेंट current affairs और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे दो क्वेश्चंस भी पूछूँगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना रहेगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नवाचार उद्यमिता महोत्सव यानी कि फेस्टिवल ऑफ इनोवेशन इंटरप्रेन्योरशिप का उद्घाटन कहाँ किया? तो हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने नवाचार उद्यमिता महोत्सव यानी कि फेस्टिवल ऑफ इनोवेशन इंटरप्रेन्योरशिप का उद्घाटन किया गुजरात में, और इसका उद्घाटन गुजरात में किया गया। तो मैं थोड़ा सा आपको गुजरात के बारे में बता देता हूँ। गुजरात की स्थापना हुई थी 1 मई 1960 को। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी। गुजरात के राज्यपाल हैं ओम प्रकाश कोहली। गुजरात के प्रमुख लोक नृत्य हैं गरबा, डांडिया और भवई। गुजरात के प्रमुख बांध हैं, गुजरात में है सार-, सरदार सरोवर बांध और ये नर्मदा नदी पर बना हुआ है। गुजरात में है उकाई बांध, उकाई बांध ये तापी नदी पर बना हुआ है। और गुजरात में है दांतीवाड़ा बांध जो कि बनास नदी पर बना हुआ है। गुजरात का प्रमुख एयरपोर्ट है सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ये अहमदाबाद में स्थित है। और गुजरात के प्रमुख राष्ट्रीय पार्क हैं गिर राष्ट्रीय पार्क और ब्लैक बक राष्ट्रीय पार्क। गुजरात के प्रमुख स्टेडियम हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल स्टेडियम और सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम। गुजरात के प्रमुख मंदिर हैं सोमनाथ मंदिर, गिरनार मंदिर और अक्षरधाम मंदिर। अगला प्रश्न, मनप्रीत वोहरा को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है मैक्सिको। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है मनप्रीत वोहरा। तो इन्हें मैक्सिको में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी और मैक्सिको की करेंसी है पेसो। अगला प्रश्न, किस राज्य के मुख्यमंत्री श्री मनोहर पारिकर का निधन हो गया? तो श्री मनोहर पारिकर ये अभी तक गोवा के मुख्यमंत्री थे, इनका हाल ही में निधन हो गया। तिरसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है और ये गोवा के मुख्यमंत्री थे। और इसके अलावा 2014 से 2017 तक ये भारत के रक्षा मंत्री भी रहे थे। काफ़ी लंबे समय से ये पैनक्रियाटिक कैंसर यानी कि अग्नाशय के कैंसर से पीड़ित थे। तो अभी हाल ही में इनका तिरसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है। और यहाँ पर बात हुई है गोवा की, तो गोवा की राजधानी है पणजी और गोवा के राज्यपाल है मृदुला सिन्हा। गोवा की राजभाषा क्या है? तो यहाँ की राजभाषा है कोंकणी। और कई बार एग्जाम में ये पूछा जाता है कि गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखिए गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है 19 दिसंबर को।
और ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाली शासन से आज़ाद हुआ था। यूँ तो भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था, लेकिन फिर भी 1961 तक गोवा पर पुर्तगालियों ने कब्जा कर रखा था। तो 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाली शासन से मुक्त हुआ था, तो इसीलिए 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न, हाल ही में डीआरडीओ ने कहाँ से पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो हाल ही में डीआरडीओ ने राजस्थान के पोखरण से पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट प्रणाली का सफल परीक्षण किया है। और यहाँ पर बात हुई है डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ इसकी फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation. DRDO की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में और डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली में और वर्तमान में डीआरडीओ के चेयरमैन हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। तो इस मिसाइल, इस रॉकेट का परीक्षण राजस्थान में किया गया है। तो मैं थोड़ा सा आपको राजस्थान के बारे में बता देता हूँ। राजस्थान की स्थापना हुई थी 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। राजस्थान की राजधानी है जयपुर। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। राजस्थान के राज्यपाल हैं कल्याण सिंह। राजस्थान के प्रमुख लोक नृत्य हैं घूमर, भवाई, तेरह ताली, चरी और गैर। राजस्थान में माउंट रेंज है अरावली। अरावली पर्वत का लगभग 80% विस्तार राजस्थान में पाया जाता है। राजस्थान के प्रमुख राष्ट्रीय पार्क एवं वन्यजीव अभ्यारण्य हैं। राजस्थान में है Sariska tiger reserve, Ranthambore national park, Keoladeo national park और कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। राजस्थान में जिले हैं 33 जिले, लोकसभा सीट है 25 और राज्यसभा सीट है 10। अगला प्रश्न है, ओलंपिक पदक विजेता केली कैटलिन का 23 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस देश से थी? तो केली कैटलिन ये अमेरिका से थी, तो इनका 23 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। केली कैटलिन ये एक साइकिलिस्ट थी, यानी कि साइकिल चालक थी और इन्होंने रियो डी जेनेरियो में 2016 ओलंपिक खेलों में रजत पदक जीता था। तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है और ये अमेरिका से थी। और इनका निधन कैसे हुआ? तो इन्होंने आत्महत्या की है। अगला प्रश्न, किस राज्य की सरकार ने ओबीसी आरक्षण कोटे को 14% से बढ़ाकर 27% कर दिया है? तो ओबीसी के आरक्षण कोटे को 14% से बढ़ाकर 27% किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने। और यहाँ पर बात हुई है मध्य प्रदेश की, तो मैं थोड़ा सा आपको मध्य प्रदेश के बारे में बता देता हूँ।
मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी एक नवंबर 1956 को। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और मध्य प्रदेश की राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। और इसके अलावा आनंदीबेन पटेल ये छत्तीसगढ़ की भी राज्यपाल हैं। इन्हें छत्तीसगढ़ के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है। मध्य प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य हैं कर्मा, राई, बधाई और भगोरिया। मध्य प्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय पार्क हैं सतपुड़ा राष्ट्रीय पार्क, कान्हा राष्ट्रीय पार्क, पन्ना राष्ट्रीय पार्क, बांधवगढ़ राष्ट्रीय पार्क, माधव राष्ट्रीय पार्क और पेंच राष्ट्रीय पार्क। महाराष्ट्र में प्रमुख बाँध है गांधी सागर बाँध। गांधी सागर बाँध ये चंबल नदी पर बना हुआ है और मध्य प्रदेश में है बाण सागर बाँध जो कि सोन नदी पर बना हुआ है। मध्य प्रदेश के प्रमुख स्थान है। मध्य प्रदेश में है महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग जो कि उज्जैन में स्थित है और मध्य प्रदेश में है खजुराहो के मंदिर। खजुराहो के मंदिर ये चंदेल शासकों के द्वारा बनवाए गए थे, तो ये मध्य प्रदेश में है। और मध्य प्रदेश में है भीमबेटका की गुफाएँ। और दालों और सोयाबीन के उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में प्रथम स्थान है। मध्य प्रदेश में जिले हैं बावन जिले, लोकसभा सीट है उनतीस और राज्यसभा सीट है ग्यारह। अगला प्रश्न, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने परम विशिष्ट सेवा पदक से किसे सम्मानित किया है? तो हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया इंडियन आर्मी के चीफ जनरल बिपिन रावत को। और इनके साथ ही उन्नीस, उन्नीस वरिष्ठ अधिकारियों को भी परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया है। परम विशिष्ट सेवा पदक ये शांति और सेवा क्षेत्र में असाधारण कार्य करने वाले को दिया जाता है और इसकी शुरुआत 1960 में हुई थी। अगला प्रश्न, आठ वर्षों की लंबी प्रक्रिया के बाद इनमें से किसे भौगोलिक संकेत यानी कि जीआई टैग यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है? तो आठ वर्षों की लंबी प्रक्रिया के बाद जीआई टैग मिला अपर्दित हल्दी को। अपर्दित हल्दी ये तमिलनाडु में होती है, तो अभी हाल ही में इसे जीआई टैग मिला है। इसे जीआई टैग दिलाने की मांग 2011 में हुई थी, तो अब इसे आठ वर्षों के बाद अब इसे जीआई टैग मिल गया है तमिलनाडु की अपर्दित हल्दी को।
अगला प्रश्न, साहित्य के लिए प्रतिष्ठित कुसुमाग्रज राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो साहित्य के लिए प्रतिष्ठित कुसुमाग्रज राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया वेदी राही को। ये जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है बेदी राही, और ये एक फिल्म निर्देशक और उपन्यासकार हैं और इनका डोगरी भाषा में एक उपन्यास है आले। इनका डोगरी भाषा में एक उपन्यास है आले, जिसके लिए इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो वेदी राही को प्रतिष्ठित कुसुमाग्रज राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। अगला प्रश्न, भारतीय सेना और कितने अफ्रीकी देशों के बीच 10 दिवसीय अफ्रीका भारत संयुक्त क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास एफिंडेक्स 19 आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा भारतीय सेना और 16 अफ्रीकी देशों के बीच, और इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो 18 मार्च से 18 मार्च से 27 मार्च तक इसका आयोजन महाराष्ट्र के पुणे में किया जाएगा। अगला प्रश्न, पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक कहाँ संपन्न हुई? तो पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक संपन्न हुई ब्राजील में। ब्राजील की अध्यक्षता में पहली ब्रिक्स शेरपा बैठक ब्राजील के कुर्टिबा में संपन्न हुई है। ब्राजील में एक जगह है कुर्टिबा, वहीं पर यह बैठक हुई थी। और भारत की ओर से इसमें विदेश मंत्रालय में आर्थिक संबंधों के सचिव टी एस तिरुमूर्ति ने भाग लिया था। और यहाँ पर बात हुई है ब्राजील की, तो ब्राजील ब्राजील दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। और इसकी राजधानी क्या है? तो इसकी राजधानी है ब्रासीलिया। ब्रासीलिया इसकी राजधानी है और इसकी करेंसी है रियल। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ब्राजील के राष्ट्रपति हैं जैर बोल्सोनारो। जैर बोल्सोनारो ब्राजील के राष्ट्रपति हैं। और कल के प्रश्न, कल मैंने आपसे दो प्रश्न पूछे थे। पहला प्रश्न मैंने पूछा था, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर था 15 मार्च को। और दूसरा प्रश्न मैंने पूछा था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में किस बैंक को निजी क्षेत्र के बैंक के रूप में वर्गीकृत किया है? तो इसका सही आंसर था आईडीबीआई बैंक को। और लगभग सभी लोगों ने इन दोनों प्रश्नों का सही आंसर दिया है।
और आज आपका पहला प्रश्न है 2018-19 के लिए डीडी महिला किसान का पहला पुरस्कार किसने जीता है? और आज आपका दूसरा प्रश्न है, कौन सा देश 2020 में अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी करेगा? तो इन दोनों प्रश्नों का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर करिए। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो थोड़ा सा मुझे भी अच्छा लगेगा, तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दिया करिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं current affairs के वीडियोस हर रोज़ सुबह चार बजे अपलोड करता हूं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं कल सुबह, तब तक के लिए गुड बाय एंड।